नमस्कार दोस्तों, UPVC Windows training video series में हम आपको आइडिया दे रहे थे। जैसे आपके पास जब बड़े ऑर्डर होते हैं, पचास विंडो के ऑर्डर हैं, तो हमने आपको बताया था कि पहले आप फ्रेम बना लें। तो हम इसमें आपको और भी बातें बताते हैं। जैसे आपके फ्रेम के सेट हैं, हमने कहा था कि एक साथ वेल्डिंग होगी, एक साथ सीएनसी होगी। उसके बाद देखिए आप ये सारे फ्रेम बना के आप एक जगह रख देंगे तो जब फ्रेम खड़े हो जाएंगे तो इससे आपको ये आइडिया भी आ जाएगा कि अगर आपकी वेल्डिंग ज़्यादा खा रही है, आपको सैस के साइज़ में कुछ चेंजेस करने हैं तो फ्रेम पहले बन जाएगा, तो आपके प्रॉब्लम के जो चीज़ें होंगी वो कम हो जाएंगी कि वेल्डिंग में छः से सात एम एम किसी कोने पे ज़्यादा खा रही होगी तो आपको पता लग जाएगा। तो वैसे ही आपके साइज़ के साइज़ ठीक निकलेंगे। एक बात। दूसरी बात, आप इनको उठा के साइड में रख लेंगे तो बीच में स्पेस बचेगी, इसलिए आप इस टाइप से करेंगे कि पहले सारे फ्रेम बना लेंगे फिर आप सारे साइज़ बना लेंगे। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। और उसके बाद फिर सैस के भी इसी टाइप के ऑपरेशंस होंगे। जैसे आप ये देखिए, यहाँ पे सारे के सारे सेट है जो ड्रेन होल ऑपरेशन के लिए रखे हुए हैं, तो ड्रेन होल एक साथ होगा, तो इसमें आपके जो प्रॉब्लम के चांसेस हैं वो कम होंगे, क्योंकि एक ही बंदा मल्टीपल टाइम एक ही ऑपरेशन करता रहेगा तो चीज़ें फास्ट होंगी। क्योंकि एक वीडियो, एक विंडो आप पूरी कंप्लीट बनाएंगे, अवज की आप सारे फ्रेम एक साथ फिर सारे सैस एक साथ बनाएंगे तो आपका टाइम कम लगेगा। इसलिए इस टाइप से जब ज़्यादा ऑर्डर हो तो आप इस टाइप से मैनेज करिए कि सेट में चीज़ें करिए, और फिर ऐसे ही आपके जैसे राउटिंग मशीन के ऑपरेशन होंगे वो भी एक साथ होंगे और वेल्डिंग के भी एक साथ होंगे, तो आपकी प्रॉब्लम भी कम होगी और आपका टाइम भी सेव होगा। धन्यवाद दोस्तों।